Hi everyone and welcome to Apna College. आज हम बात करने वाले हैं Resume बिल्डिंग के बारे में। Resume की जब हम बात करते हैं, ये हमारा एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके ऊपर हम अपनी सारी प्रोफेशनल समरी लिखते हैं और उसे कंपनीज को जाके सबमिट कर देते हैं। फिर कंपनीज उस पेपर के बेसिस पे हमें जज करती हैं और फिर हमें इनवाइट करती हैं for internships and for job interviews. But यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि हमारा जो Resume है सिर्फ एक पीस ऑफ पेपर नहीं है, यानी सिर्फ एक कागज़ का टुकड़ा नहीं है जिसके ऊपर इन्फॉर्मेशन लिख दी। ये हमारी पूरी प्रोफेशनल समरी होती है और इसीलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जब भी हम Resume की बात करते हैं, एक दिन या एक सेशन के अंदर अच्छा Resume बनाना पॉसिबल नहीं है। एक दिन के अंदर डेफिनेटली हम ये जान सकते हैं कि हमारे Resume का क्या प्रॉपर फॉर्मेट होना चाहिए, कैसे फॉन्ट्स हमें यूज़ करने हैं, इन्फॉर्मेशन को हमें बुलेट पॉइंट्स में लिखना है या हमें पैराग्राफ्स में लिखना है, कितने पेज का होना चाहिए Resume, अगर हमारे पास कुछ एक्सपीरियंसेस हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, कुछ एजुकेशन है, तो उसे हम किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बट जो Resume होता है, अच्छा Resume, उसके अंदर अच्छी स्किल्स होती हैं, अच्छे प्रोजेक्ट्स होते हैं, अच्छे अच्छे एक्सपीरियंसेस होते हैं, और वो सारी चीज़ें बिल्ड करने के लिए हमें कई महीने एंड इनफैक्ट कुछ केसेस में कई सालों का भी टाइम लग जाता है। तो बैक ऑफ द माइंड पे ये ज़रूर रखना है कि आज हम Resume बनाना सीख लेंगे, बट Resume के अंदर लिखने के लिए जो अच्छी खासी चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए, जो एक्चुअली हमें फाइनली जाके शॉर्टलिस्ट करा रही होंगी, वो बिल्ड करने में कई महीनों की मेहनत एट द बैक एंड हमारी लग रही होगी। अब आज हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करने वाले हैं कि एक अच्छा Resume हम कैसे बना सकते हैं। साथ के साथ मेरा खुद का जो फ्रेशर लेवल का Resume था, which was selected for Google, Microsoft and Amazon, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो उसमें से अगर आपको कुछ पार्ट्स अच्छे लगे तो उन पार्ट्स को भी हम ले सकते हैं। सीधा फॉर्मेटिंग से हम उन पार्ट्स को पिक कर सकते हैं। जब भी हम एक अच्छे Resume की बात करते हैं, एक अच्छा Resume सिंपल होता है, नीट होता है एंड ईजिली अंडरस्टैंडेबल होता है। कंपनीज के अंदर जो रिक्रूटर्स होते हैं या जो एचआरस होते हैं, जो हमारे Resume को देखकर हमें शॉर्टलिस्ट करते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो हमारे Resume को पूरा को पूरा पढ़ेंगे। इसीलिए हमें कोशिश करनी है कि अपने Resume को हमें अच्छे से अच्छा और ज़्यादा इंप्रेसिव बनाने की ज़रूरत है। अब जब हम अपने Resume को बिल्ड करना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहली चीज़, हो सकता है हमारे Resume के अंदर कुछ कॉम्प्लेक्स टेबल्स हों, कुछ फोटोज, पिक्चर्स हमने लगाई हों Resume के अंदर। अगर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है तो इनको हम अपने Resume से बिल्कुल हटाने वाले हैं, क्योंकि कंपनीज के अंदर कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं और ये सारी चीज़ें अगर हमारे Resume के अंदर हैं तो वो सॉफ्टवेयर्स हमारे Resume के अंदर इन्फॉर्मेशन को डिटेक्ट नहीं कर पाते। तो ऐसे केसेस में भी हमारे Resume कई बार रिजेक्ट हो जाते हैं because of unwanted information there. Second चीज़ जो हमें करनी है, अपने Resume के अंदर से सिंसियर, हार्ड वर्किंग, डेडिकेटेड, इस तरीके से जो बज़वर्ड्स होते हैं जिनका एज सच कोई मीनिंग नहीं होता, हमारे पास कुछ एज सच प्रूफ नहीं होता इन चीज़ों को प्रूव करने के लिए, ऐसे बज़वर्ड से हमें थोड़ा सा दूर रहना है और मैक्सिमम जो चीज़ें हमें लिखनी है अपने Resume के अंदर वो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। अब हम सबसे पहले बात करने वाले हैं अपने Resume फॉर्मेट के बारे में। Resume फॉर्मेट या इसको हम टेम्पलेट कह सकते हैं, ये हम किसी भी वेल नोन वेबसाइट से पिक कर सकते हैं। मैं जो आपको पर्सनली एडवाइस करूंगी वो गूगल डॉक्स होगा, क्योंकि गूगल डॉक्स फ्रीली अवेलेबल होता है, तो इसके लिए हमें कोई पेमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती। और मेरा खुद का जो मैंने Resume बनाया है, That is also built on Google Docs. तो इसका भी फॉर्मेट, इसका भी टेम्पलेट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर अवेलेबल होगा। आप चाहो तो इसी को एडिट करके आप अपनी चीज़ें, अपने एक्सपीरियंसेस यहाँ पर लिख सकते हो। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे तो अपना Resume माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे बनाना है या तो मुझे तो कैनवा जैसा है कोई और जो वेल नोन टेम्पलेट्स होते हैं उनको यूज़ करना है, तो आप उन्हें भी जाकर यूज़ कर सकते हैं। अब जब भी हम Resume फॉर्मेट की बात करते हैं, हमारे पास दो पॉपुलर फॉर्मेट्स होते हैं। ये एक तो होता है हमारा हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट, जिसमें इंफॉर्मेशन एक सीधी लाइन के अंदर प्रॉपरली लिखी होती है, और दूसरा फॉर्मेट, इसको हम कॉलम टाइप फॉर्मेट कह सकते हैं, जिसमें हम दो कॉलम्स की फॉर्म में अपनी इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। दोनों में से आपकी पर्सनल चॉइस है, आप किसी को भी पिक कर सकते हैं। एज सच इंडस्ट्री के अंदर एक अच्छा या दूसरा अच्छा, इस तरीके का कुछ नहीं है। जो आपको पर्सनली पसंद आ रहा है उसको आप पिक कर सकते हैं। मेरा जो फॉर्मेट है उसमें मैंने हॉरिजॉन्टली अपनी इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट किया है। अब Resume फॉर्मेट में सेकंड चीज़ जो हमें ध्यान रखनी है कि हमारा Resume एक सिंगल पेज Resume होना चाहिए, एक पेज से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमें नहीं डालनी है। साथ के साथ जब भी Resume को हम फाइनली एक्सपोर्ट करें उसे हमेशा पीडीएफ के अंदर एक्सपोर्ट करना है, डॉक्स फाइल या किसी और तरीके की फाइल में हमें उसे एक्सपोर्ट नहीं करना। सेकेंड चीज़, हमारे Resume के अंदर जो हम फॉन्ट यूज़ कर रहे हैं काफ़ी सिंपल, काफ़ी ईजी टू अंडरस्टैंड फॉन्ट्स को हमें यूज़ करना है। मैंने पर्सनली अपने Resume के अंदर कैलिब्री फॉन्ट को यूज़ किया है, आप चाहो तो इसी को यूज़ कर सकते हो, नहीं तो एरियल जैसा simple and easy to understand font हम यूज़ कर सकते हैं। थर्ड चीज़, Resume के अंदर सिंपल कलर्स को यूज़ करना है। ब्लू एंड ब्लैक सबसे ज़्यादा प्रोफेशनल कलर्स माने जाते हैं। मेरी एडवाइस रहेगी इन्हीं दोनों कलर्स को हम यूज़ करें पूरे के पूरे Resume के थ्रू आउट। अब जब भी हम स्पेसिफिकली टेक रेज्यूमेज की बात करते हैं तो क्योंकि वो Resume हमें बड़ी बड़ी टेक कंपनीज के अंदर जाके सबमिट करना होता है, तो पहली बार उन्हें कोई ह्यूमन नहीं देख रहा होता, पहली बार उन्हें एटीएस नाम के कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके थ्रू वो Resume जा रहे होते हैं। इसीलिए हमें अपने Resume को कॉम्प्लेक्स या फैंसी बनाने की ज़रूरत नहीं होती, हमें उस Resume को सिंपल बनाने की ज़रूरत होती है ताकि सॉफ्टवेयर से वो Resume रिजेक्ट ना हो जाए। इसीलिए सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है उसे हमें अच्छे तरीके से, अच्छे ऑर्गेनाइज तरीके से लिखने की ज़रूरत होती है। अब सबसे पहले बात करते हैं Resume हेडर की। Resume हेडर होता है हमारा टॉप ऑफ द Resume, यानी Resume के सबसे ऊपर वाला हिस्सा। इसमें सबसे पहले तो हम अपना नाम लिखेंगे, हम अपना पूरा नाम लिखते हैं। उसके साथ साथ हम अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मेंशन करेंगे। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में एक तो हमें एक ऐसी ईमेल आईडी देनी है जिसको हम डे टू डे बेसिस पर या रेगुलरली चेक करते रहें इन केस कंपनी हमें रिप्लाई बैक करती है। और दूसरा हमें अपना फ़ोन नंबर देना होता है इन केस वहाँ से रिक्रूटर या एचआर हमें कॉल कर सके। साथ के साथ आप ऊपर चाहें तो अपनी लिंक्डइन प्रोफाइल आप मेंशन कर सकते हैं और अपनी गिटहब प्रोफाइल मेंशन कर सकते हैं अगर आप टेक Resume बना रहे हैं तो। एंड इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आपकी लिंक्डइन एंड गिटहब प्रोफाइल दोनों की दोनों काफ़ी अपडेटेड हों, क्योंकि अपडेटेड अगर प्रोफाइल रहती है तो हमारे बारे में अगर रिक्रूटर चाहे तो उन प्रोफाइल्स को भी जाके चेक कर सकते हैं। अगर कोडिंग के अंदर आप किसी वेबसाइट पर जाके काफ़ी सारे डीएसए के सवाल सॉल्व करते हो या कंपेटिटिव programming करते हो और वहाँ पर आपकी रेटिंग बहुत अच्छी है, आपने काफ़ी सारे सवाल सॉल्व कर रखे हैं, तो आप उस प्रोफाइल का भी लिंक यहाँ पर टॉप ऑफ द पेज पे जाके मेंशन कर सकते हैं। अब एक बार हमने अपने हेडर को क्रिएट कर लिया, उसके बाद हम अपने Resume को डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस के अंदर डिवाइड करते हैं। हमारे पांच मेन सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शंस होते हैं जिनको हमें रखना होता है।
इसमें से सबसे ऊपर जनरली एज अ स्टूडेंट हम अपना स्किल सेक्शन रखते हैं, उसके बाद हम अपना एजुकेशन सेक्शन रखते हैं, उसके बाद हम अपना प्रोजेक्ट सेक्शन रखते हैं, फिर अगर हमारे पास एक्सपीरियंसेस हैं तो हम अपना एक्सपीरियंस सेक्शन भी रख सकते हैं, एंड फाइनली हमारा अचीवमेंट सेक्शन आ जाता है। इसके बाद हम चाहें तो एक हॉबीज़ का सेक्शन बिल्ड कर सकते हैं, एक सोसाइटीज़ का सेक्शन जो है एक्स्ट्रा उसे भी बिल्ड कर सकते हैं। अब ये जो सेक्शंस हैं इन्हें ऊपर या नीचे रखने का कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। जनरली स्टूडेंट्स के लिए एडवाइस होता है कि स्किल्स और एजुकेशन सेक्शन ऊपर आना चाहिए, पर एज अ स्टूडेंट अगर आपके पास काफ़ी सारी इंटर्नशिप्स है लिखने के लिए, मान लेते हैं आपके पास ओपन सोर्स का या फ्रीलांसिंग का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, तो आप अपने एक्सपीरियंस सेक्शन को भी ऊपर लिख सकते हो। तो बेसिकली हमारा मेन मोटिव होना चाहिए कि वो सेक्शन जो हमारी प्रोफाइल को बहुत ज़्यादा अच्छा देखने में अट्रैक्टिव बनाए वो ऊपर आना चाहिए। इसमें यह भी एक एग्जाम्पल हो सकता है कि अगर आपकी अचीवमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं आपकी फील्ड के अंदर, तो आप अपने अचीवमेंट सेक्शन को भी कई कई केसेस में ऊपर रख सकते हैं। तो it all depends upon you कि आप किस चीज़ को ऊपर रखना चाहते हैं, वरना जनरल फॉर्मेट जो होता है skills, education, projects, experience and achievements, उसको मैंने बता दिया। अब इसके अंदर एक एक सेक्शन को अब हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं अपने स्किल सेक्शन के बारे में। स्किल सेक्शन के अंदर हम अपनी सारी की सारी programming लैंग्वेजेस को मेंशन करेंगे जिनके बारे में हम जानते हैं। अगर मान लेते हैं किसी programming लैंग्वेज को आपने बस कॉलेज के अंदर पढ़ा है, स्कूल के अंदर पढ़ा है, पर उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं पता, सिर्फ बेसिक चीज़ें पता है, तो ब्रैकेट में आप बेसिक्स या इस तरीके से उसको हाईलाइट कर सकते हैं कि आप कितना जानते हैं उस लैंग्वेज के बारे में। programming लैंग्वेजेस में हम C, C plus plus, Java, Python, JavaScript, इस तरीके से बहुत सारी डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं जिनको मेंशन कर सकते हैं। अगर आपने किसी पर्टिकुलर टेक स्टैक के ऊपर काम किया है, जैसे मर्न स्टैक हो गया, उसको आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। ऐप डेवलपमेंट, मशीन लर्निंग, जो भी आपको आता है आप स्किल सेक्शन के अंदर मेंशन कर सकते हैं। साथ के साथ अगर गिट, गिटहब जैसे टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज के ऊपर हमने काम किया है, या दूसरा अगर कोई प्रोफेशनल टूल जो इंडस्ट्री के अंदर काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है उसके ऊपर अगर हमने काम किया है, तो उसे भी हम अपने स्किल सेक्शन के अंदर मेंशन करेंगे। एक एक्स्ट्रा पॉइंट है जो मैं फर्स्ट सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स को एडवाइस करूंगी कि अगर आप फर्स्ट सेकंड ईयर के अंदर हैं और अभी हमारे पास एज सच ज़्यादा प्रोजेक्ट्स या ज़्यादा कुछ कोर्स वर्क नहीं है लिखने के लिए, तो उस केस में अपने स्किल सेक्शन के अंदर हम अपने कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड सब्जेक्ट्स को भी लिख सकते हैं, जिनमें हमारा डीबीएमएस आ जाता है, जिसमें हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम आ जाते हैं, जिसमें हमारा ऊप्स आ जाता है। बट एज अ प्रोफेशनल यानी थर्ड फोर्थ ईयर तक जब हम आ जाते हैं तब हमारे पास एक्चुअली टेक्निकल स्किल्स होनी चाहिए, तब हमें जनरली कोर्स वर्क को वहां पर मेंशन नहीं करना है। सेकेंड सेक्शन जिसकी हम बात करेंगे that will be our experience section. अब एक्सपीरियंस सेक्शन के अंदर क्या क्या आता है? So this is my experience section. Experience section के अंदर मैंने इंटर्नशिप्स एंड रिलेटेड चीजों के बारे में लिखा हुआ है। एक्सपीरियंस सेक्शन के अंदर हम अपनी इंटर्नशिप्स को मेंशन कर सकते हैं। अगर हमने किसी रिसर्च प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया है, रिसर्च इंटर्नशिप की है, वो हम लिख सकते हैं। किसी रिसर्च आर्टिकल को पब्लिश किया है उसके बारे में हम लिख सकते हैं। हम चाहें तो अगर हमने हैकाथॉन्स वगैरह में पार्टिसिपेट किया है, हमारे पास ओपन सोर्स का एक्सपीरियंस है, या हमारे पास फ्रीलांसिंग का एक्सपीरियंस है, या हमारे पास अगर मान लेते हैं हमने टीए जैसी इंटर्नशिप की है, टीचिंग असिस्टेंट जैसी, वो सारी की सारी चीज़ें हमारे एक्सपीरियंस सेक्शन के अंदर जाती हैं।
अगर आपके पास इनमें से कुछ भी नहीं है एक्सपीरियंस सेक्शन के अंदर लिखने के लिए, तो एक्सपीरियंस सेक्शन को कंप्लीटली हम अपने Resume से हटा भी सकते हैं। एक्सपीरियंस सेक्शन के अंदर हम बुलेट पॉइंट में अपने जो एक्सपीरियंसेस हैं उनको मेंशन कर सकते हैं। साथ के साथ हमने किस डेजिग्नेशन पे काम किया, कौन सी कंपनी के अंदर काम किया, कहाँ पे काम किया, कब से कब तक, क्या टाइमलाइन थी हमारे काम करने की, कौन सा मंथ कौन सा ईयर, साथ के साथ हमने एग्जैक्टली क्या काम किया, ये चीज़ें हमें मेंशन करनी होती है। अब यहाँ पे मैंने अपनी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इंटर्नशिप के बारे में मेंशन किया है, अकेडमिक रिसर्च के बारे में मेंशन किया है, मशीन लर्निंग इंटर्नशिप के बारे में मेंशन किया है। इस तरीके से आप भी अपनी चीज़ें मेंशन कर सकते हो। अब यहाँ एक चीज़ मैं हाईलाइट कर देती हूँ जो आपको मुझसे डिफरेंट करनी है। सबसे पहला, मैंने यहाँ पे पैराग्राफ की फॉर्म में अपनी इंफॉर्मेशन को लिखा है। ये सिंपली मैंने सिर्फ अपनी स्पेस यानी जगह बचाने के लिए किया है, पर जनरली हमारे पास अगर दो से तीन इंटर्नशिप होती है तो उसमें हो सकता है हमारे पास थोड़ी सी स्पेस ज़्यादा हो, तो उस केसेस में आपको अंदर वाली इंफॉर्मेशन भी बुलेट पॉइंट्स के अंदर लिखनी है। मैक्सिमम केसेस में बुलेट पॉइंट को प्रेफर करना है इन्फॉर्मेशन लिखने के लिए, क्योंकि उससे जगह भी ज़्यादा भरती है, प्लस हमारा एक्सपीरियंस पढ़ने में भी ज़्यादा ईजी हो जाता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप चाहें तो बुलेट पॉइंट्स में लिख सकते हैं कि आपने एग्जैक्टली क्या काम किया। और लास्ट में एक बुलेट पॉइंट हमें डालना है टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज का, कि अगर आपने कहीं पे इंटर्नशिप की तो आपने कौन से टेक्नोलॉजीज हैं जिनके ऊपर काम किया, कौन कौन सी कोडिंग एल्गोरिदम्स हैं जिनको आपने यूज़ किया। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें जो हैं वो मेंशन कर सकते हैं। So this was about experiences. Next section जिसकी हम बात करेंगे ये है हमारा एजुकेशन सेक्शन। अब हमारा जो एजुकेशन सेक्शन होता है उसके अंदर चीज़ें हमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखनी होती है, यानी सबसे रीसेंट चीज़ सबसे ऊपर, कॉलेज का एक्सपीरियंस कॉलेज के बारे में ऊपर लिखेंगे, फिर अपने ट्वेल्थ के बारे में, फिर अपने टेंथ के बारे में। तो इस तरीके से हमें चीज़ें लिखनी होती है। इनफैक्ट इसी तरीके से क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर हम अपने एक्सपीरियंसेस के अंदर भी फॉलो करते हैं। सबसे ऊपर कॉलेज का नाम जब हम मेंशन कर रहे हैं, हमें अपने कॉलेज का नाम बताना होता है, हमें अपनी ब्रांच बतानी होती है, हमें ये बताना होता है कि हम कब ग्रेजुएट होंगे, कौन सा हमारा ईयर ऑफ ग्रेजुएशन होगा, उसके साथ में हमें अपने मार्क्स भी बताने होते हैं। अब यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स का डाउट ये होता है कि मेरे कॉलेज उतना फैंसी नहीं है, मेरा कॉलेज उतना अच्छा नहीं है, शायद टीयर वन टीयर टू के अंदर नहीं आता, तो क्या मैं उसका नाम लिखूँ? तो उसमें जवाब होगा येस, चाहे आपका कॉलेज किसी भी कैटेगरी के अंदर आता हो, आपको वहाँ पर अपने कॉलेज का नाम मेंशन करना ही करना है। सेकेंड सवाल जो कई स्टूडेंट्स पूछते हैं कि मेरे मार्क्स उतने अच्छे नहीं है तो क्या मैं ग्रेड्स को मेंशन करूं या नहीं करूं? तो ऐसे केसेस में अगर आपको फील होता है कि आपके मार्क्स ज़्यादा अच्छे नहीं हैं तो उस केस में आप उसको स्किप भी कर सकते हो। पर जनरली जिन कंपनीज को आपसे मार्क्स पूछने होंगे, जो इंपॉर्टेंस देती होंगी, वो आपसे अलग से भी आपकी पूरी की पूरी कॉलेज की ट्रांसक्रिप्ट यानी मार्कशीट मांग सकती हैं। तो उसके लिए हमें प्रिपेयर्ड रहना। बाकी आप Resume से स्किप कर सकते हो चाहो तो इनिशियल स्टेजेस में अपने मार्क्स। तो मैंने भी सिमिलर तरीके से अपने एजुकेशन एक्सपीरियंस को लिखा हुआ है। अब यहाँ पे टेंथ क्लास के मार्क्स मैंने सिंपली अपनी जगह बचाने के लिए नहीं लिखे हुए, नहीं तो अगर आप एक फ्रेशर हो तो फिर आप अपने टेंथ के मार्क्स भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। एजुकेशन सेक्शन में साथ के साथ मान लेते हैं आपकी जेई के अंदर बहुत अच्छी रैंक आई थी, या फिर आपकी एनटीएसई या ओलंपियाड्स के अंदर बहुत अच्छी रैंक आई है, तो उसे या तो आप अपने एजुकेशन सेक्शन के अंदर ही मेंशन कर सकते हो या फिर उसे अचीवमेंट सेक्शन के अंदर आप मेंशन कर सकते हैं।
नेक्स्ट सेक्शन जिसकी हम बात करेंगे, this is our project section. Projects के अंदर अकेडमिक, नॉन अकेडमिक दोनों तरीके के हम प्रोजेक्ट्स मेंशन कर सकते हैं। अगर हम इंटर्नशिप्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं थर्ड ईयर के अंदर तो उसमें कोशिश करनी है एटलीस्ट दो प्रोजेक्ट्स हमारे पास हों, दो अच्छे प्रोजेक्ट्स। एंड अगर हम प्लेसमेंट्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो हमारे पास दो से तीन अच्छे प्रोजेक्ट्स होने चाहिए। तीन से ज़्यादा प्रोजेक्ट्स हमें मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसमें प्रोजेक्ट्स को जब भी हम मेंशन कर रहे हैं तो इस तरीके से प्रोजेक्ट का हमें नाम लिखना है, फिर प्रोजेक्ट के बारे में डिस्क्रिप्शन लिखना है। दोबारा से एक चीज़ मैं रिपीट कर दूंगी कि मैंने यहाँ पे पैराग्राफ की फॉर्म में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, पर आपको क्या प्रेफर करने हैं, आपको बुलेट पॉइंट्स प्रेफर करने हैं। और जो हमारे प्रोजेक्ट का नाम होगा, जो टाइटल होगा, वो डिस्क्रिप्टिव होना चाहिए। जैसे यहाँ पे ईजी मेड मैंने लिखा हुआ है या क्लाउड पॉइंट लिखा हुआ है, सिर्फ इसको देख के हमें समझ नहीं आएगा प्रोजेक्ट के अंदर क्या हो रहा है। हमें समझना पड़ेगा, हमें लिखना पड़ेगा database management system based health care portal, उससे क्लियर हो रहा है प्रोजेक्ट के अंदर क्या है। या एपीआई बेस्ड वेदर एप्लीकेशन, इससे क्लियर हो रहा है कि प्रोजेक्ट के अंदर क्या है। उसके बाद हमें डिस्क्रिप्शन देना है और साथ में एडिशनली हमें वो टेक्नोलॉजीज मेंशन करनी है जिनके अंदर हमने उन प्रोजेक्ट्स को बिल्ड किया है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमें मेंशन करनी पड़ेगी प्रोजेक्ट्स के अंदर। एक और एडिशनल चीज़ जो आप अपने रिज्यूमे को लेवल अप करने के लिए कर सकते हो वो ये कि हर एक प्रोजेक्ट का आप जो है गिटहब का लिंक साथ के साथ यहाँ पे अटैच कर सकते हो। या तो गिटहब का लिंक आप अटैच कर सकते हो so that the recruiter can directly go and look at your code, या फिर अगर हमने अपने प्रोजेक्ट को डिप्लॉय किया है, होस्ट किया है, तो हम वो होस्टेड या डिप्लॉयड लिंक भी यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट सेक्शन जिसकी हम बात करेंगे वो होगा हमारा अचीवमेंट सेक्शन। अचीवमेंट सेक्शन के अंदर प्रेफर करना है कि हम डोमेन रिलेटेड अचीवमेंट सबसे पहले लिखें। यानी अगर हम टेक पोजिशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अगर आपने किसी कॉन्टेस्ट के अंदर, टेक कॉन्टेस्ट के अंदर पार्टिसिपेट किया है, वहाँ पे अचीवमेंट है, हैकाथॉन में, ओपन सोर्स में, तो हम उन अचीवमेंट्स के बारे में सबसे पहले लिखें और रीसेंट अचीवमेंट्स यानी कॉलेज की अचीवमेंट्स के बारे में सबसे पहले लिखें। पर मान लेते हैं अगर इन कैटेगरीज में से हमारी अचीवमेंट नहीं है तो फिर उस केस में हम स्कूल की अचीवमेंट्स भी लिख सकते हैं या नॉन टेक अचीवमेंट्स को भी मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद अचीवमेंट्स के बाद नेक्स्ट सेक्शन जो इंपॉर्टेंट हो जाता है उसे या तो हम अपना हॉबीज वाला सेक्शन बना सकते हैं या फिर सोसाइटीज इस सेक्शन का नाम दे सकते हैं, या मैंने इसे नाम दिया है पोजीशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसके अंदर मैंने अपने सोसाइटी के एक्सपीरियंसेस को मेंशन किया है, उसके अंदर क्या-क्या काम किया, कौन सी से कौन सी डेट तक मैंने उस काम को किया या उस सोसाइटी के अंदर ज्वाइन किया चीज़ों को, तो हम भी उन्हीं चीज़ों के बारे में यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। अगर आप चाहें हॉबीज़ आपको लिखनी है तो आप हॉबीज़ के बारे में भी मेंशन कर सकते हैं। एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर हॉबीज़ में फॉर एग्जाम्पल हमने तबला को एज अ स्किल लिख दिया या हमने लिख दिया कि हमें गिटार बजाना आता है और मान लेते हैं हमारे इंटरव्यूअर को भी गिटार बजाना आता है, तो फिर वो बिल्कुल आपसे हॉबीज़ के बारे में भी सवाल पूछ सकते हैं। वो आपसे सीधा बोल सकते हैं कि गिटार के अंदर बताओ ये स्ट्रिंग किस लिए यूज होती है। तो इसीलिए रेज्यूमे के अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन लिखें वो ऑनेस्ट होनी चाहिए, जेन्युइन होनी चाहिए और उसके बारे में हम जवाब दे पाएं अपने रिक्रूटर को, अपने इंटरव्यूअर को। यही सेम चीज़ अप्लाई होती है स्किल्स वाले सेक्शन के लिए कि स्किल्स में जितनी भी स्किल्स हमने लिखी हैं उन सबसे रिलेटेड हमसे सवाल पूछा जा सकता है इंटरव्यूज के अंदर, तो उसके लिए हमें मेंटली प्रिपेयर्ड रहना है।
लास्ट में कई सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो अपने लिए एक और एडिशनल सेक्शन बना लेते हैं कॉल्ड द सर्टिफिकेट सेक्शन. अगर आपके पास काफ़ी सारे सर्टिफिकेट्स हैं लिखने के लिए और आपकी फील्ड के अंदर सर्टिफिकेट्स काफ़ी जाने जाते हैं, काफ़ी माने जाते हैं, तो आप उन सर्टिफिकेट्स को भी मेंशन कर सकते हो। जनरली टेक फील्ड के अंदर सर्टिफिकेट्स की उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं होती, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस हमारे स्किल सेक्शन एंड हमारे प्रोजेक्ट सेक्शन की होती है। बट फिर भी अगर आपके पास सर्टिफिकेट्स हैं लगाने के लिए तो लास्ट में हम एक सर्टिफिकेशन का भी अलग सेक्शन बना सकते हैं। इसके साथ में एक और एडिशनल टिप मैं आपको दूंगी। फॉर एग्जाम्पल, आपने ओपन सोर्स के अंदर बहुत ज़्यादा काम किया है तो आप खुद से अपना अलग से एक सेक्शन बना सकते हो कॉल्ड ओपन सोर्स। या आपके पास फ्रीलांसिंग का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो आप फ्रीलांसिंग का अलग से सेक्शन बना सकते हो। तो अपने रेज्यूमे को हम किस तरीके से कस्टमाइज करना चाहते हैं वो कंप्लीटली हमारी पर्सनल प्रेफरेंस और हमारी प्रोफाइल और हमारे एक्सपीरियंसेस के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसीलिए जब भी हम अपने रेज्यूमे को देखें एक बार इस तरीके से इन नज़रों से देखना है कि अगर मैं रिक्रूटर होता तो मुझे कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा इंप्रेसिव लगती, किसे मैं टॉप पर डालना चाहता। एंड लास्ट में एक और बोनस टिप सारे स्टूडेंट्स के लिए कि अपने रेज्यूमे को कहीं भी सबमिट करने से पहले उसको एटलीस्ट हमें दो बार पढ़ना है कि उसके अंदर एक भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, क्योंकि spelling mistakes are a sign of non seriousness. दो बार खुद पढ़ना है और दो अपने अलग-अलग दोस्तों से पढ़वाना है ताकि वो भी आपके रेज्यूमे के अंदर स्पेलिंग मिस्टेक्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें ठीक कर सके, उन्हें हटा सके। तो आई होप ये रेज्यूमे से रिलेटेड काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन होगी जो हमें मिली होगी। साथ के साथ if you want to access my resume it is available in the description box, वहां से जाकर आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो आई होप कि रेज्यूमे से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें हमें पता चली होगी जिन सबको हम खुद के अपने रेज्यूमे को और बेटर बनाने में, अपनी प्रोफाइल को और बेटर बनाने में इंप्लीमेंट कर रहे होंगे। अब इसके अलावा रेज्यूमे से रिलेटेड, कोडिंग से रिलेटेड, टेक से रिलेटेड अगर आपका कोई भी सवाल है उसके बारे में आप मुझे नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.